बच्चे पूछ रहे हैं सर कितने सवाल करने हैं, देखो जितने हो सकते हैं करेंगे ईमानदारी के साथ। कहता है थर्ड क्वेश्चन है, कहता है X has a residential house, X के पास रेजिडेंशियल हाउस है, इनहेरेंट मतलब विरासत में मिला है, फ्रॉम हिज फादर, अपने पिताजी से इसको एक घर मिल गया विरासत में, जो कि इसके पिताजी ने खरीदा था उन्नीस सौ अट्ठानवे में। It was construct at cost, और इसको बनाया गया था सात लाख पचास हजार बाय हिज फादर, और छियानवे में इसके पिताजी ने इसको बना के भी दिया है। एडिशनल वर मेड एक्स दो हज़ार तीन, अब एक्स ने क्या करा कि दो हज़ार तीन में उसमें और खर्चा करा सर, यानी कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट आ गया ये वाला। लेकिन सर सात लाख पचास हजार also part of cost of improvement, क्योंकि उसके पिताजी ने घर खरीद लिया, उसके बाद उसमें बनाया है, आप जमीन खरीदी है उसके बाद बनाई है, तो इंप्रूवमेंट का पार्ट है। ऐसा नहीं कि घर होगा उसके बाद ही इंप्रूवमेंट होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट की बात करें तो एक तो सीओआई ये वाला पार्ट है, एक सर सीओआई ये वाला पार्ट है, लेकिन मुद्दे की बात है सर लेना कौन सा है कौन सा छोड़ना है। कहता है एक चार को एफएमबी दे रखा है इसका सर दस लाख रुपए, एडिशनल वर ऑल्सो फैब, एक और फैब में बना लिया भाई, ये बिल्डिंग ऊपर बने जा रहा है और एक और खर्चा कर दिया इसने ये। द प्रॉपर्टी सोल्ड तिरतालीस लाख का, प्रॉपर्टी इसने तिरतालीस का बेच दिया इन जुलाई दो हज़ार इक्कीस। द सेलिंग एक्सपेंस इसका था पैंतीस हजार रुपए, सॉरी पैंतीस हजार पांच सौ। The brokerage etcetera. He purchase another residential house, और कितने का खरीदा सर, तीन लाख का मार्च बाईस में। Compute the taxable capital gain assessment year बाईस तेईस और कॉस्ट इन्फ्लेशन इंडेक्सेशन दे रखा है। तो देखिए सवाल तो वही है, बस इसके अंदर एग्जामिनर आपसे क्या जानना चाहता है, क्या आपको आता है यहाँ पे प्रीवियस ऑनर का कॉन्सेप्ट या नहीं आता है, सिर्फ ये पूछना चाह रहा है। वो अलग बात है कि अगर आपको याद है तो आपको समझ में आ जाएगा कि सर कॉस्ट ऑफ इंडेक्सेशन में क्या लेना है। सबसे पहले सर सेल्स, सेल्स कितने का किया इसने घर को, तैंतालीस लाख का। लेस सेलिंग एक्सपेंस कितने, पैंतीस पांच सौ। नेट सेलिंग कंसिडरेशन बयालीस sir minus cost of acquisition. मुद्दे की बात यह है, अब इसके पिताजी ने घर उन्नीस सौ अट्ठानवे में खरीदा और उसको बनवाया भी सात लाख पचास हजार खर्च करके, और हिज फादर इन मई उन्नीस सौ छियानवे, शायद क्वेश्चन थोड़ा सा कट गया मेरे ख्याल छियानवे में इसके पिताजी रहे नहीं होंगे, उसके बाद उसको दे दिया गया जून तेरह में, सॉरी इसके फादर ने एडिशनल करा इतने का और द फेयर मार्केट वैल्यू। ठीक है सर कोई दिक्कत नहीं है क्वेश्चन में। अब देखो उन्नीस सौ छियानवे में खरीदा या उन्नीस सौ कब खरीदा था, अंठानवे में, छियानवे में उसको मिल गया, व्हाटएवर कब खरीदा। हमारा जो यहाँ पे लेंगे, क्या लेंगे सर? एफएमबी लेंगे, सीधी सी बात है। डिवाइडेड बाय सौ इंटू में तीन सौ सत्रह, ठीक है, minus cost of acquisition improvement. Sir cost of improvement दो है, मैंने आपको बताया था अगर इंडेक्सेशन से पहले का इंप्रूवमेंट हुआ तो उस इंप्रूवमेंट को हम नहीं लेंगे, इग्नोर कर देंगे, क्योंकि वो तो प्रॉपर्टी में फेयर मार्केट वैल्यू में जुड़ी गया है। उसके बाद का लेंगे, तो उसके बाद का इंप्रूवमेंट दो है, कौन सा है सर? दो है, एक है, देख लेते हैं। एक तो ये इंप्रूवमेंट है और एक ये भी तो है, दो इंप्रूवमेंट हो गया। तो सर एक 2003 में है, बाईस पैंसठ चौबीस का, twenty two sixty five twenty four. Sir एक और है, वो है हमारा कितने का, double two one two three two. Sir अब हर किसी का ये करा कब है सर? 2003 में, तो तीन चार लगना है, तो तीन चार का 109, ऐसे ही आपको एग्जाम में भी मिलेगा। इसके बाद अगला जो करा इंप्रूवमेंट इसने कब किया है सर? 11 में, तो ये क्या लगेगा? दस ग्यारह, ठीक है ना, दस ग्यारह एक सौ सड़सठ। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर मजा तब आ जाता है इस क्वेश्चन में सर, एग्जामिनर ना यहाँ पे ग्यारह बारह भी दे देता, कुछ बच्चे ग्यारह बारह का भी ले सकते थे पर दिया नहीं, अलग बात है, चलो छोड़ो। चलिए बताइए क्या आया? इकतीस लाख, दूसरा निकालिए छह लाख, अगला भाई बाकी बच्चे भी कंट्रीब्यूट करें, क्या सेवन जीरो सेवन जीरो वन, बताइए क्या आया? कितने? पंद्रह हजार सेवन सिक्स सेवन माइनस, क्या इस, ये इस सवाल में, अब जितने बच्चे कमेंट में भी जवाब देंगे, क्या ये इस सवाल के अंदर, इस क्वेश्चन में किसी एग्जेम्पशन के लिए है? सर पेज नंबर अभी प्लीज मेरे से मत पूछिए, सवाल सामने है, आपको सवाल का आंसर मिल जाएगा। क्या एग्जेम्पशन के लिए है कोई अवेलेबल? तो जवाब है नहीं सर, नहीं एग्जेम्पशन के लिए। हाँ देखो बच्चे कह रहे हैं, ये देखो ये खरीदा है ना, एग्जेम्पशन मिलेगा। 54 कितने? ये भी दस, 10 का ही सवाल आएगा, capital gain 15 का नहीं आता, तो 10 मार्क्स का। देखिए आप लोगों ने ना ये चीजें सीख लिया है कि सर कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट पहले वाला नहीं लेना, ये नहीं लेना, तो आपको इजी लग रहा है। अगर जिन बच्चों ने नहीं करा, जो बच्चे फर्स्ट क्लास में आए होंगे आज, उनको लग रहा है पता नहीं क्यों नहीं हो रहा, वो अमाउंट क्यों नहीं लिया। तो मैं उन सभी को बोलना चाहूँगा कि पहली वाली जब आप क्लासेस देखोगे ना सारी, एकदम क्लियर हो जाएगा सर क्या चीजें हमें करना है क्या नहीं करना, सिंपल सी बात। एक और क्वेश्चन, आज हम क्वेश्चन पे क्वेश्चन करना है सिर्फ। चलिए यहां से क्या हटाना, पढ़ते हैं। कहता है on 1997 are purchase a plot, एक जमीन खरीदा 4 लाख रुपए का, 2021 में बेच दिया 24 लाख रुपए का, and paid brokerage 2%। Sale कहता है कि sale consideration, out of sale consideration invest. बोला भैया जो भी पैसा हमने, पैसा आया इतना इन्वेस्ट कर दिया construction of residential house which completed before, मतलब तीस छः थर्टी जून 2022 में हमने कंस्ट्रक्शन कंप्लीट कर दिया है sir. Compute the taxable capital gain mister R assessment year 22-23, assume आपका क्या एनी, कहता है कि assume that does not own any other residential house fair market value. अब बताइए, अच्छा सबसे पहले बताएं कौन बच्चा बताएगा इसके अंदर, आपको जवाब देना है कि इसमें एग्जेम्पशन कौन सा मिलेगा। बताइए कौन सा एग्जेम्पशन मिलना है। कमेंट में सभी बच्चों का जवाब आना चाहिए, इतने सारे बच्चे हैं लाइव क्लास में। पारस जैन का कहना है, लक्ष्य का कहना है सर 54F, पारस जैन का भी यस सर, यहाँ पे एग्जेम्पशन जो मिलेगा, एग्जामिनर बहुत शार्प माइंडेड है, वो चाहता है कि आप 54 लो, लेकिन हिंट भी दे रहा है साथ के साथ। यहाँ पे इसने प्लॉट की बात करी है, रेजिडेंशियल हाउस नहीं है ये। पिछले वाले सवाल के अंदर प्लॉट लिया या कुछ भी लिया, बनवा के बेचा है इसने। आप प्लॉट ले लीजिए, कोई बात नहीं है, उस पर घर बना के बेचिए, तब आएँगे आप 54 के अंदर। और प्लॉट लेके अगर आपने प्लॉट बेच दिया, that is not a sold residential house, वो तो आपने जमीन बेचा है। तो सर यहाँ पे एक जमीन बेच के आपने, यानी अदर देन रेजिडेंशियल हाउस को सोल्ड करके क्या खरीदा, एक रेजिडेंशियल। और सवाल में एक हिंट भी दे रहा है कि इससे पहले कोई हाउस ही नहीं है। तो सर ये 54, शायद ये सवाल किया ही नहीं किया, मुझे याद नहीं है। अच्छा करा ये सवाल, करवा रखा है, शायद मैंने करवाया होगा। हाँ ये मैंने चेंज तो करा होगा क्योंकि मुझे कुछ आंसर को वेरीफाई करना था। करवा रखा है ये 54 एफ से मुझे याद आया, करवा रखा है पुरानी वीडियो में। हर किसी से हो जाएगा, डन बोल दीजिए तो मैं अगले क्वेश्चन पे चलूं। हो जाएगा ये क्वेश्चन? नहीं नहीं, देखो कुछ बच्चे कह रहे हैं कि सर 54 एफ की तो ये कंडीशन है कि घर होना चाहिए, एक घर होना चाहिए ये कंडीशन नहीं है, एक से ज्यादा घर नहीं होना चाहिए ये कंडीशन है, दोनों में फर्क है। 54 एफ कहता है कि भैया आप कोई भी एसेट्स बेचिए और एक घर खरीदिए, लेकिन इससे पहले एक घर आपका हो सकता है। यानी अगर कोई बच्चा कह रहा है कि सर मैंने एक प्लॉट बेचा, मैंने गोल्ड बेच दिया, मेरे पास घर है ही नहीं, तो क्या मैं रेजिडेंशियल हाउस के लिए एग्जेम्पशन बिल्कुल ले सकते हो। आपके पास मिनिमम वन हाउस होना चाहिए और मैक्सिमम, सॉरी मिनिमम कुछ भी नहीं हो सकता और मैक्सिमम वन हाउस होना चाहिए। यानी 54 एफ क्या कहता है, यहाँ पे देखिए, क्या इसके पास कोई घर था पहले से? नहीं था। कहता है कि does not own any other residential house, कोई है ही नहीं इसके पास। अगर कहता इसके पास वन हाउस है तब भी 54 एफ एग्जेम्पशन के लिए मिल जाता। तो सिंपल सी बात है, पहले बताइए क्वेश्चन हो जाएगा, हो जाएगा या नहीं होगा? डन।